महिला की गला दबाकर की गई हत्या महिला का घर में मिला संदिग्ध अवस्था में शब बताया जा रहा है कि पुरानी रंजिश के चलते हत्या की आशन का जताई जा रही है मुकदमा दर्ज कर पुलिस कई बिंदूओं पर कर रही जांच मौके पर पुलिस अधीक्षक अनुराग वत्स अपर पुलिस अधीक्षक अनिल कुमार सिंग सियो बगहौली प्रभारी निरीक्षक बग्हौली प्रभारी निरीकषक कच्छोना फॉरेंशिक टीम रही मौके पर मौजूद पुलिस अधीक्षक ने बताया तीम टीमों का गठन किया गया है कई बिन्दुओं पर पुलिस चार्च कर रही है जल्द ही साक्षे कठा कर जल्द ही घटना का होगा अनावरन बयूरो रिपोर्ट अनिल वर्मा एवीपी भारत म्यूज हर्दोई पुलिस मोके पर फिली नुट के साथ पहुंची है और महत्पून साक्षा इकट्टे की जा रहे हैं जो परीजा ने उनसे जानकारी की गई है तो कुछ बाते पता चली है कि इनके लड़के को कबसे लगबख चार-पाच महीने पहले बलातकार के मुकदमे में जेल भेजा गय पुलिस इस बिंदू पे और अन्य बिंदू पर घ्यांता से जाच कर रही है इसमें तीन टीमों को गठन किया गया है और मुकदमा पंजिक्रत करके सारे साग्षे कट्रत करके बहुत ही जल्द इसमें फलासा किया जाएगा और जो इसमें अभित है